तो कैसे हैं दोस्तों आप सब, और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं Jeep Compass 2024 का यहाँ पर top variant S front wheel drive option के साथ। बाकी टॉप वेरिएंट तो फोर बाय फोर का भी ऑप्शन आता है यहाँ पर। ब्लैक एंड क्रोम फिनिश में ग्रिल मिल जाती है, जीप का लोगो मिलता है बोनट में। एंड ये है इसकी काफी powerful LED headlight with DRLs and turn indicator, नीचे की तरफ फॉग लाइट मिल जाती है। साथ ही साथ बम्पर के लोअर पार्ट में आप लोगों को मिल जाता है बिग साइज रेडिएटर, ग्रिल बेहतर एयर इनटेक के लिए। और यह है गाड़ी का यहाँ पर कंप्लीट फ्रंट से लुक। बोनट में डिजाइन मिलता है बेहतर एरोडायनेमिक्स के लिए गाड़ी के अंदर। एंड यह है गाड़ी का कंप्लीट साइड से लुक की व्हाइट कलर आप देख रहे हैं। इसके अलावा blue, black, grey, red, green and silver colour का भी ऑप्शन आता है गाड़ी के अंदर। काफी बेहतरीन रोड प्रेजेंस देखने को मिलती है यहाँ पर जीप कंपास की। ऑन रोड प्राइसिंग की बात करें इस पर्टिकुलर वेरिएंट की रायपुर में तो आप लोगों को पड़ेगा thirty five lakh seventy six thousand rupees का। ऑन रोड प्राइस बता रहा हूं आप लोगों को, हर सिटी का ऊपर नीचे हो सकता है। एंड ये इसके ड्यूल टोन फिनिश में 18 इंच के अलॉय व्हील, फ्रंट के दोनों ही डोर्स में कंपास की badging, outside ORVMs, internally adjustable and foldable function के साथ मिलते हैं विद हीटेड फंक्शन। सेफ्टी के अंदर 6 airbags, ABS, EBD, all four disc brake, front and side impact beams, traction control, electronic brake force distribution, traction control, hill assist, साथ ही साथ डायनेमिक स्टीयरिंग टॉर्क आप लोगों को मिल जाता है। साथ ही साथ फ्रीक्वेंसी सेलेक्टिव डैम्पिंग सस्पेंशन मिलते हैं आप लोगों को। एंड ये अलॉय व्हील्स का जो लुक है वो काफी बेहतरीन लगता है। 360 डिग्री कैमरा आ जाता है गाड़ी के अंदर। 4.4 मीटर की लेंथ मिलती है और 1.6 मीटर की हाइट मिलती है गाड़ी के अंदर। एंड ये लुक से गाड़ी के कंप्लीट रियर से इंटीग्रेटेड स्पॉइलर मिलता है with LED high mount stop lamp. पीछे की तरफ काफी बेहतरीन डिजाइन के साथ टेल लाइट मिल जाती है यहाँ पर। 60 लीटर की यहाँ पर गाड़ी के अंदर फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है और B S six phase two compliant engine है तो यहाँ पर एड ब्लू यूरिया टैंक भी देखने को मिलता है गाड़ी के अंदर। एंड ये लुक है गाड़ी का कंप्लीट एस मॉडल का जीप कंपास के। इसके ऊपर केवल फोर बाय फोर ऑप्शन ही आता है, ये ऑटोमेटिक आप देख रहे हैं। बाकी रियर विंडशील्ड में रियर वाइपर, डिफॉगर, की से भी ओपन कर सकते हैं गाड़ी का बूट। नंबर प्लेट लाइट भी आप लोगों को व्हाइट एल्यूमिनेशन के साथ ही मिलती है। और यहां पर आप लोगों को best in segment boot space provide करती है गाड़ी, जो कि है 438 लीटर्स का। दोनों ही तरफ बूट में लैंप मिल जाती है, सबवूफर मिलता है। इसको उठाएंगे तो उसके नीचे मिलता है स्पेयर व्हील, जो कि एक स्टील रिम है विद टूल किट। एंड जो प्लास्टिक एंड मटेरियल्स की क्वालिटी यहाँ पर जीप ने यूज करी है गाड़ी के अंदर वो काफी टॉप नॉच मिल जाती है।
और चलिए यहाँ से मैं गाड़ी का जो बूट है उसको क्लोज कर लेता हूँ। बाकी एस की बैजिंग मिल जाती है, जो एस मॉडल है यहाँ पर पीछे। नीचे की तरफ बम्पर में आप लोगों को रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, साथ ही साथ आप लोगों को रियर फॉग लैम्प मिल जाती है बम्पर में, लोअर पार्ट में यहाँ पर। एंड ये गाड़ी का लुक है कंप्लीट। और आइए अब गाड़ी के पीछे के पैसेंजर साइड गेट का लुक ओपन करके देख लेते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों ऐसा कुछ दिखता है गाड़ी के पीछे के पैसेंजर साइड गेट का लुक। डोर की ओपनिंग आप लोग देख सकते हैं काफी वाइड ओपन होता है, तो गाड़ी में अंदर जाने में बाहर आने में ऐसा कोई दिक्कत नहीं आएगी। ब्लैक फिनिश में डोर मिल जाता है, पावर विंडो की कंट्रोल, सिल्वर फिनिश में door handle, speakers and tweeters मिल जाते हैं। एंड ऐसे कुछ दिखती है गाड़ी की रियर की सीट, काफी ज्यादा कंफर्टेबल यहाँ पर सीट्स मिल जाती है। तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं बिना किसी परेशानी के इस गाड़ी के अंदर पीछे की सीट में। प्रॉपर थर्ड के साथ डोर क्लोज होते हैं और जो paint quality and material quality वो भी टॉप नॉच मिलती है। तीन हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं। ऊपर की तरफ स्पोर्टी फील के लिए ब्लैक फिनिश आप लोगों को मिल जाता है कंप्लीट रूफ लाइनर में। और ये बिग साइज पैनोरामिक सनरूफ जो कि काफी एरी फीलिंग ले आता है गाड़ी के अंदर। एंड ये फ्रंट डैशबोर्ड का लुक है। अगर इसके नीचे वाले वेरिएंट से कंपेयर करेंगे तो एस मॉडल में आप लोगों को कंप्लीट ब्लैक इंटीरियर देखने को मिलता है, जो कि और भी ज्यादा स्पोर्टी फील कराता है। येलो आप लोगों को यहाँ पर केबिन लाइट्स मिल जाती है, ग्रैब हैंडल मिलते हैं विद कोट हुक। फ्रंट के दोनों ही जो सीट बेल्ट है उनकी हाइट यहाँ पर मैनुअली एडजस्ट की जा सकती है, आप लोग देख सकते हैं। एंड जो लेग रूम वगैरह दिया गया है गाड़ी में वो भी काफी बेहतरीन मिलता है Jeep Compass के अंदर। और जिस सेगमेंट में गाड़ी कंपीट करती है, जब आप इस गाड़ी को ड्राइव करेंगे, इसके अंदर बैठेंगे, तो आप लोगों को उन गाड़ियों से कई ज्यादा प्रीमियम फील कराएगी ये। बेसिकली एक सेगमेंट ऊपर की आप लोगों को फील देती है गाड़ी कंप्लीट। कीलेस गो मिल जाता है फ्रंट डोर्स में गाड़ी के अंदर यहाँ पर। और ऐसा कुछ दिखता है गाड़ी के ड्राइवर साइड गेट कर लो, यहाँ पर भी यहाँ पर लेदर टच दिया गया सॉफ्ट टच में, पावर विंडो की कंट्रोल्स दी गई है, one touch auto up and down के साथ, बॉटल होल्डर, स्पीकर, साथ ही साथ यहाँ पर टॉप वेरिएंट है इसलिए आप लोगों को मेमोरी सीट्स के फंक्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है गाड़ी के अंदर। और ये कंप्लीट डैशबोर्ड का लुक है। और ऐसी कुछ दिखती है गाड़ी की फ्रंट की सीट, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक एडजस्ट कर सकते हैं आप लोग गाड़ी की फ्रंट की सीट्स को, कंप्लीट लेदर अपहोल्स्ट्री के साथ सीट्स मिल जाती हैं। और चलिए अब मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ और डोर को यहाँ पर क्लोज कर लेता हूँ। और अगर इसका आप लोगों को साउंड टेस्ट सुनना है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं रजत श्रीवास्तव थर्टीन टेन के नाम से। और ऐसा कुछ दिखता है दोस्तों इसका complete digital instrument cluster, digital speed, RPM, साथ ही साथ ट्रिप ए ट्रिप बी, गाड़ी का real time average, engine coolant temperature, distance to empty, outside temperature, ये सारी चीजें बताएगा यहाँ पर। और इसमें आप लोग अलग-अलग मोड्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में, जैसे कि डिजिटल स्पीड आप लोग यहाँ पर एनालॉग फॉर्म में भी देख सकते हैं।
यहाँ पर मैं आप लोगों को सेट करके दिखा देता हूँ वो चीज भी। कुछ इस तरीके का आप लोगों को एनालॉग मीटर भी यहाँ पर आ जाता है डिजिटली बना हुआ, जिससे ड्राइविंग करने में और भी काफी अच्छी फील आती है। जिन कस्टमर्स को वो चीज पसंद है वो लोग उस हिसाब से उसको सेट करके चला सकते हैं। बाकी टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी मिल जाता है गाड़ी के अंदर। और ऐसा कुछ दिखता है गाड़ी का complete steering wheel, complete leather up steering wheel है ये। एंड क्रूज कंट्रोल वगैरह यहाँ पर दिया गया है, इंफोटेनमेंट के कंट्रोल दिए गए हैं यहाँ पर, एमआईडी के control, tilt and telescopic function मिल जाता है स्टीयरिंग व्हील। आउटसाइड ओआरवीएम की साइज भी काफी अच्छी है, तो विजिबिलिटी में कोई दिक्कत नहीं आती। यहाँ पर हेडलैम्प के कंट्रोल दिए गए हैं, केबिन के एल्यूमिनेशन वहां से कम ज्यादा कर सकते हैं, हेडलाइट का लेवल एडजस्ट किया जा सकता है। और ये कंप्लीट डैशबोर्ड का लुक है, बोनट प्रॉपर दिखाई देता है गाड़ी में अंदर बैठने के बाद। एंड ये है इसका big size touch screen infotainment system, जो कि सपोर्ट करेगा wireless Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, mirror link, साथ ही साथ यूएसबी को। इनबिल्ट इसके अंदर आप लोगों को मैप एंड नेविगेशन सिस्टम मिल जाता है। साथ ही साथ जो स्पीकर की साउंड की क्वालिटी और आउटपुट आप लोग कह सकते हैं वो काफी बेहतरीन मिल जाता है, स्पेशली टॉप मॉडल के अंदर एस में। नीचे की तरफ एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और जो डिजाइनिंग दी गई है बटन्स की कंट्रोलिंग वो काफी बेहतरीन मिल जाती है यहाँ पर। एंड जो डैशबोर्ड का अपर पार्ट है वो भी आप लोगों को कंप्लीट सॉफ्ट टच मटेरियल के साथ दिया गया है गाड़ी में। फ्रंट की सीट जो है वो काफी कंफर्टेबल है, ड्राइवर की रीच में सारी चीजें दी गई है। इंफोटेनमेंट या एसी के कंट्रोल्स की बात करूं तो, और ऐसी कुछ कीज देखने को मिलती है गाड़ी के अंदर। लॉक, अनलॉक या होल्ड करके आप लोग जो गाड़ी का बूट है उसको भी ओपन कर सकते हैं यहाँ पर। इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिल जाता है, सेंटर में आर्मरेस्ट मिलता है काफी डीप स्टोरेज स्पेस के साथ। बाकी ये नाइन स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ आप गाड़ी देख रहे हैं। इसके अलावा सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन आता है। और सबसे बड़ा आप लोगों को यहाँ पर सेगमेंट में मिल जाता है इसमें सनरूफ, जो इसका ग्लास एरिया है उसकी बात कर रहा हूं मैं। दोनों ही तरफ सनशेड में वैनिटी मिरर विद लाइट यहाँ पर दी गई है और ब्लैक फिनिश में मिल जाते हैं कंप्लीट सनशेड भी और एक प्रीमियम फील के लिए। बाकी पीछे भी जो स्पेस वगैरह दिया गया है वो काफी अच्छा आप लोगों को मिल जाता है गाड़ी के अंदर। Side support, back support and thigh support front seats का काफी अच्छा दिया गया है। बिग साइज ग्लव बॉक्स मिल जाता है यहाँ पर लाइटिंग के साथ गाड़ी में अंदर। सिल्वर इंसर्ट्स मिल जाते हैं लेदर स्टिचिंग के साथ डैशबोर्ड में, जो कि कंटिन्यू होते हैं वन एंड से लेके अनदर एंड तक डैशबोर्ड में। ऑटो डिमिंग आईआरवीएम मिल जाता है, पीछे से लाइट आएगी तो ऑटोमेटिकली सेंस करके एडजस्ट कर लेगा वो। और चलिए अब मैं यहाँ से गाड़ी का इग्निशन ऑफ कर लेता हूँ यहाँ पर। और चलिए दोस्तों मैं गाड़ी का यहाँ पर बोनट आप लोगों को ओपन करके दिखाता हूँ। बाकी नीचे पेडल्स के पास प्रॉपर डेड पेडल मिलता है बेहतर कंफर्ट के लिए। बाकी build quality and looks wise गाड़ी काफी बेहतरीन मिलती है यहाँ पर। और ये आप लोग देख सकते हैं कंप्लीट लुक यहाँ पर गाड़ी का फ्रंट से।
तो दोस्तों ये है जीप की तरफ से आने वाला 2000 सीसी का inline four cylinder turbocharge multi jet diesel engine, जो कि 170 horse power and 350 NM of torque निकाल के देता है। 16 से लेके 18 तक के बीच में माइलेज निकाल के दे देगा आपकी ड्राइविंग स्टाइल के हिसाब से। यही engine Tata Safari, Tata Harrier के अंदर भी आता है। ऊपर बोनट में पैडिंग मिलती है, इससे केबिन में साउंड कम जाए। तो चलिए अब मैं गाड़ी का बोनट क्लोज कर लेता हूं। तो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा मेरा जीप कंपास का टॉप मॉडल एस का ये वीडियो मुझे कमेंट से बताइए। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप लोग और ऐसी वीडियो देख सकें। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।